नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे महापुरुषों के समाधि स्थल को याद रखने के एक जबरदस्त ट्रिक का। महापुरुषों के समाधि स्थल के टॉपिक से अक्सर प्रश्न कंपटीशन एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, जिससे समाधि स्थल के बारे में कंफ्यूज हो जाते हैं। और इसी कंफ्यूज को दूर करने के लिए एक ट्रिक बनाई है। इस ट्रिक के माध्यम से आप महापुरुषों के समाधि स्थल को आसानी से याद रख सकते हैं। सिर्फ आपको ये दोहा याद रखना है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। महापुरुषों की समाधि स्थल को याद रखने की ट्रिक्स। ये ट्रिक है इंद्र की शक्ति। इंद्र की शक्ति जग से समता, इंद्र की शक्ति जग से समता, वीर है राजीव लाल विजय, वीर है, वीर है राजीव लाल विजय, बापू करे राज चाचा रे शांत, बापू करे राज चाचा रे शांत, मेरी अभ्य चौधरी किसान, मेरी अभ्य चौधरी किसान। ये एक दोहा है। इस दोहे के माध्यम से आप महापुरुषों के समाधि स्थल को आसानी से याद रख सकते हैं। जैसे इंद्र की शक्ति, यानी शक्ति स्थल किसका समाधि स्थल है? इंदिरा गांधी का है। इसी प्रकार आपको दोहे याद करिए। इंद्र की शक्ति जग से समता, इंद्र की शक्ति जग से समता, वीर है राजीव लाल विजय, बापू करे राज चाचा रे शांत, मेरी अभ्य चौधरी किसान। ट्रिक का एक्सप्लेन इस प्रकार होगा। इंद्र की शक्ति, इंद्र की शक्ति से आपको याद रखना है शक्ति स्थल। शक्ति स्थल किसका समाधि स्थल है? इंदिरा गांधी का है, इंदिरा गांधी का। इंद्र की शक्ति यानी शक्ति स्थल समाधि स्थल है इंदिरा गांधी का। इसी प्रकार है जग से समता, जग से समता, समता से संबंधित है समता स्थल, समता से संबंधित है समता स्थल, वो जग से संबंधित है जग जीवन राम, जग जीवन राम, जग से जग में समता, समता स्थल जग जीवन राम। वीर है राजीव, वीर है राजीव, वीर भूमि किसका समाधि स्थल है? वीर भूमि समाधि स्थल है राजीव गांधी का। किसका समाधि स्थल है? राजीव गांधी का। वीर भूमि राजीव गांधी। लाल विजय, लाल विजय यानी विजय घाट समाधि स्थल है लाल बहादुर शास्त्री का। विजय घाट किसका समाधि स्थल है? लाल बहादुर शास्त्री का। तो हमारी ट्रिक थी इंद्र की शक्ति, शक्ति स्थल है इंदिरा गांधी का समाधि स्थल है। और जग से जग में समता, समता स्थल है जगजीवन राम का समाधि स्थल है। वीर है राजीव, वीर भूमि किसका समाधि स्थल है? राजीव गांधी का समाधि स्थल है। और लाल विजय, विजय घाट है लाल बहादुर शास्त्री का समाधि स्थल।
आगे है बापू करे राज, बापू करे राज चाचा रहे साथ, बापू करे राज चाचा रहे साथ, मेरी अभ्य चौधरी किसान। तो बापू करे राज इसमें है राजघाट है महात्मा गांधी का समाधि स्थल है। राजघाट किसका समाधि स्थल है? महात्मा गांधी का समाधि स्थल है। तो चाचा रहे शांत, शांतिवन, शांतिवन समाधि स्थल किसका? शांतिवन समाधि स्थल है जवाहरलाल नेहरू का। और मेरी अभ्य, मेरी अभ्य से, अभ्य से यहाँ पर मतलब है अभ्य घाट। अभ्य घाट किसका समाधि स्थल है? अभ्य घाट है मोरारजी देसाई का समाधि स्थल है, मोरारजी देसाई का। चौधरी किसान, किसान घाट है, किसान घाट समाधि स्थल है चौधरी चरण सिंह का। बापू करे राज चाचा रहे साथ, मेरी अभ्य चौधरी किसान। तो आप इस ट्रिक है इंद्र की शक्ति जग से समता, इंद्र की शक्ति जग में समता, वीर है राजीव लाल विजय, बापू करे राज चाचा रहे शांत, मेरी अभ्य चौधरी किसान। आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसे और वीडियो को नोटिफिकेशन मिलते रहे। धन्यवाद। जय हिंद साथियों।